पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष ने उदयपुर के वल्लभनगर में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए चुनाव जीतने के बाद जातिगत जनगणना कराने का वादा किया है। उन्होंने कहा कि अगर ये पता ही नहीं है कि किसकी आबादी कितनी है तो हम भागीदारी के बारे में कैसे बात करेंगे। अगर हम अधिकारों की भागीदारी की बात करें तो हमें ये तो पता लगाना ही पड़ेगा कि कितने लोग किस जाति और समाज के हैं। राजस्थान में जाति समीकरण को जो भी दल साधने में सफल रहता है, उसी के हाथों में सत्ता होती है। राजस्थान में नवासी फीसदी आबादी हिंदू, नौ फीसदी मुस्लिम और दो फीसदी अन्य धर्म के लोग हैं। अनुसूचित जाति की आबादी अठारह फीसदी, अनुसूचित जनजाति की आबादी तेरह फीसदी, जाटों की आबादी बारह फीसदी और गुर्जर और राजपूतों की आबादी नौ नौ फीसदी है। ब्राह्मण और मीणा की आबादी सात सात फीसदी है। इस लिहाज से किसी भी दल को सत्ता में आने के लिए ओबीसी वोट को साधना बेहद जरूरी हो जाता है। यही वजह है कि भले ही कांग्रेस और बीजेपी विकास, लोक कल्याण के नाम पर प्रचार करते हों, लेकिन टिकट का वितरण जाति के आधार पर ही होता है। लेकिन जाति के आधार पर भागीदारी की बात की जाए तो ऐसा संभव नहीं दिखता है, क्योंकि इससे बाकी जातियां महत्वपूर्ण नहीं रह जाएंगी। इस चुनाव में बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही दलों की ओर से 200 विधानसभा सीटों पर अपने प्रत्याशियों की घोषणा की जा चुकी है। इसमें अगर आंकड़ों की तरफ नजर डाला जाए तो कांग्रेस पार्टी ने राजपूत समाज के 17 प्रत्याशी, बीजेपी ने 25 प्रत्याशियों को मौका दिया है। इसी तरह ब्राह्मण समाज से कांग्रेस ने 16, बीजेपी ने 20, बनिया समाज से कांग्रेस ने 11 और बीजेपी ने 11 प्रत्याशियों को टिकट दिया है। इसी तरह एससी वर्ग के लिए कांग्रेस ने 34, बीजेपी ने भी 34, एसटी वर्ग से कांग्रेस ने 33 और बीजेपी ने 30, मुस्लिम समाज से कांग्रेस ने 15 जबकि बीजेपी ने एक भी उम्मीदवार को मौका नहीं दिया है। इसी तरह गुर्जर समाज से कांग्रेस ने 11, बीजेपी ने 10, माली समाज से कांग्रेस ने 4, बीजेपी ने 3 और जाट समाज से कांग्रेस ने 36 और बीजेपी ने 33 प्रत्याशियों को टिकट दिया है। जाहिर है जनसंख्या में कम होते हुए भी राजस्थान की राजनीति में जाटों और गुर्जरों का ही वर्चस्व है।